हेलो एवरिवन, स्टुडेंट्स, टूडे वी विल स्टूडी, क्लास थर्ड, वर्क्सीट नंबर 20, इन इंग्लिस, लेट्स सी, लेशन नंबर 20, इन वर्क्सीट नंबर 20, फर्स्ट अफॉल, वी विल सी, न्यू वर्ड्स, बच्चों, न्यू वर्ड्स का मीनिंग होता है, नए शब्द, माइल्स, माइल्स कार्थ होता है, यूनिट ओफ डिस्टेंस, माइल्स मीन्स होती है, दूरी, सेंड, सेंड मीन्स होता है, रेत, नेक्स्ट है बच्चों, थॉन्स, थॉन्स बोलते है, कांटों को, तो इसका मतलब होता है, कांटे, बच्चों, read the story and answer the questions बच्चों कहानी को पढ़कर हमें प्रस्नों के उत्तर देने हैं तो सबसे पहले हम कहानी पढ़ते हैं एक कैमा लिवड इन ए फॉरेस्ट, एक उंट जंगल में रहता था He had a very bad habit of teasing and insulting other animals for their appearance उसकी एक बुरी आदत थी वह जानवरों को उनकी appearance उनकी बनावट के लिए उनका अपमान करता था और उन्हें सताता था insulting होता है अपमान करना और teasing कहते हैं सताने को He would tease the elephant and say उसने हाथी को भी सताया और कहा Oh, how fat and ugly you look तुम कितने मोटे और भद्दे दिखाई देते हो God has given you two tales भगवान ने तुम्हें दो पूँच दी है One at the back, एक तो पीछे and one in front और एक सामने उसका कहने का मतलब था कि एक तो आपकी पूँच है और एक आपको जो सून्ड दी है To the rhinoceros, he would comment उसने rhinoceros को कहा All animals have two horns on head कि सभी जानवरों के दो horns होते हैं उसके सर पर But you have just one horn on your nose But लेकिन तुम्हारा तो केवल तुम्हारी नाक पर एक ही सिंग है He also teased the zebra उसने जेबरा को भी सताया For the black lines on his body उसकी बोडी पर काली लाइनों के लिए All the animals felt bad at this सभी जानवरों को इस पर बहुत बुरा लगा One day एक फ्रेंक मंकी एक दिन एक चालाक बंदर था Meet the camel and said वह उंट से मिला और उसने कहा Oh Mr. Camel Where are you going with that ugly hump on your back? की उंट तुम इस भद्दे से कूबर के साथ जो की तुम्हारी कमर पर है कहा जा रहे हो? You have such long legs तुम्हारी कितनी लंबी टांगे हैं And small body और कितना छोटा सरीर है The camel felt hurt at such words इन सब्दों को सुनकर उंट को बहुत बुरा लगा He now learnt a lesson अब उसको सबक मिल गया था And new और वो जान गया था How others felt At his comments कि उसकी ऐसी टिपनी करने पर बाकी जानवर कैसा महसूस करते हैं So इसलिए He gave up on that bad habit इसलिए उसने अपनी सारी गंदी आदतों को छोड़ दिया And started praising others For their uniqueness और अब उसने दूसरे जानवरों की uniqueness के लिए उनकी प्रसंसा करनी सुरू कर दी जो uniqueness का मतलब होता है एदित्य या अनूठा तो उसने उनके अनूठे पन के लिए दूसरे जानवरों की प्रसंसा करनी सुरू कर दी अब देखते हैं बच्चों इस passage के question के answer तो बच्चों first question है How did the camel tease the elephant? उन्ट ने हाथी को कैसे सताया? Camel tease the elephant उन्ट ने हाथी को सताया ओ, यह कहकर की ओ, how fat and ugly you look तुम कितने भदे और मोटे हो God has given you two tails भगवान ने तुम्हें दो पूच दी हैं वन अट बैक, एक पीछे और एक आगे अब देखते हैं बच्चों next question What did the camel comment to rinocers? rinocers को उन्ट ने क्या comment किया? क्या टिपनी की? camel commented to rinocers उन्ट ने rinocers को टिपनी की All animals have two horns on head कि सभी जानवरों के सिर पर दो सिंग होते हैं but you have just one horn on your nose लेकिन तुमारी तो नाक पर केवल एक ही सिंग है अब देखते हैं बच्चों next question Who taught the camel a lesson? किसने उन्ट को एक सबक सिखाया? एक monkey taught a lesson to the camel तो किसने सिखाया था बच्चों? monkey ने तो monkey ने उन्ट को सबक सिखाया next question है बच्चों write any special quality that you have बच्चों अपनी कोई भी विसेश गुन जो तुमारे अंदर है वो आप लिखेंगे तो सबी बच्चों में अलग-अलग qualities होती है तो इस question के answer में बच्चों सबी अपनी-अपनी quality लिखेंगे जैसे की I can run fast मैं तेज दोड सकती हूँ या दोड सकता हूँ Let's see question number two Identify these animals First is I am the king of the jungle मैं जंगल का राजा हूँ तो जंगल का राजा कौन होता है Lion I have the longest neck मेरी गुर्दन सबसे लंबी होती है तो किसकी होती है बच्चों जिराफ की I have a long tusk मेरे लंबे दाथ होते हैं तो किसके होते हैं बच्चों Elephant के I carry my baby in my body pouch मैं अपने बच्चों को अपने साथ रखता हूँ तो कौन सा जानवर होता है वो होता है बच्चों कंगारू Next है बच्चो I am the ship of the desert मैं रेगिस्तान का जहाज हूँ तो कौन सा animal है बच्चों Camel I breathe with the help of fins मैं fins के सायता से सांस लेती हूँ तो कौन सा जानवर है बच्चों Fiss मचली बच्चों Let's see Question No.3 Classify these animals according to their habitats बच्चों जानवरों के आवास के आदाहर पर अब हमें उन्हें वर्गी करत करना है तो देखते हैं कौन-कौन से जानवर है सबसे पहले यह देखते हैं Camel Whale Giraffe Polar Bear Snake Tiger Duck Frog Penguin Octopus Habitat is a place where animals live and grow Habitat बच्चों वहे इस्थान होता है जहां पर animals रहते हैं और बड़े होते हैं First है बच्चों Desert Desert किसका habitat है Camel का और जिराफ का Next है forest Forest में सोता है बच्चों Jungle तो forest में कौन-कौन से अनिमल रहते हैं Tiger और Snake Next है बच्चों Ocean Ocean में कौन-कौन से अनिमल रहते हैं किसके habitat है Whale and Octopus Next है Snow Burf में कौन-कौन से अनिमल रहते हैं Polar Bear रहता है और Penguin रहते हैं Next है बच्चों Pond ताल आप में कौन-कौन से अनिमल रहते हैं Duck रहती है और Frog रहता है अब देखते हैं बच्चों Question No.4 Look at the following picture and write a story in your words Also color the picture बच्चों ये एक picture है ठीक है इसको देखकर आपको एक story लिखनी है और आपको color भी करने है तो देखते हैं पहले story A boy is putting his puppy in a tub for bath एक लड़का अपने पपी को नहाने के लिए टब में रख रहा है He rubs shampoo and water on puppy's body वह पपी की सरीर पर shampoo लगाता है और पानी डालता है After bath और नहाने के बाद He put his puppy outside of tub वह अपने पपी को tub से बाहर निकाल लेता है पपी सुख his body to dry अब उसका जो पपी है वो अपनी बॉड़ी को सूखने के लिए हिलाता है सुख में सोता हिलाना उसके कारण some drops of water पानी की कुछ बूदे fall on that boy तो उसके कारण पानी की कुछ बूदें उस लड़के के उपर गिर गई पपी is very happy after taking bath पपी जो है नहाने के बाद बहुत खुस है बच्चो इन पिक्चर्स में आपको swim कलर करना है अपनी चोईस से आप कोई भी कलर इसमें कर सकते है Students, if you like this video, please share and like and if you are new on this channel, please subscribe the channel Thank you